Welcome back on RISHABH IAS ACADEMY. आज हम Indian geography के एक इम्पोर्टेंट टॉपिक को समझेंगे जो है भारत की मिट्टी, या फिर जिसे हम मृदा भी कहते हैं और इंग्लिश में सॉइल कहते हैं, सॉइल्स ऑफ इंडिया। इस लेक्चर में हम जानेंगे भारत में कुल कितने प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं, इन मिट्टियों की विशेषता तथा इनमें होने वाली मुख्य फसलें और साथ ही साथ इनका वितरण, डिस्ट्रीब्यूशन, यानी भारत में ये किस क्षेत्र में पाई जाती है। बात करें मिट्टी की तो मिट्टी एक बहुमूल्य प्राकृतिक संसाधन है। पृथ्वी के ऊपरी सतह पर मोटे, मध्यम और बारीक कार्बनिक तथा अकार्बनिक मिश्रित कणों को हम मृदा कहते हैं। मिट्टी के अध्ययन का जो विज्ञान है उसे pedology कहा जाता है और यह भी अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। आगे बात करते हैं, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने भारत की मिट्टियों को कुल आठ वर्गों में विभाजित किया है, यानी भारत में कुल आठ प्रकार की मिट्टियों को चिन्हित किया है, जो है जलोढ़ मिट्टी, Alluvial soil, काली मिट्टी, Black soil, लाल मिट्टी, Red soil, लेटेराइट मिट्टी, मरुस्थलीय मिट्टी, Desert soil, क्षारीय मिट्टी, Alkaline soil, पीटमय और जैव मिट्टी यानी Peats soil और वनीय मिट्टी, Forest soil. अब इन मिट्टियों की विशेषता, फसल और डिस्ट्रीब्यूशन को एक एक कर कर जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जलोढ़ मिट्टी, Alluvial soil की। यह मिट्टी देश के लगभग चालीस प्रतिशत क्षेत्र में विस्तृत है और यह नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी है। इस मिट्टी में पोटास की मात्रा अधिक होती है, जबकि नाइट्रोजन और ह्यूमस की कमी पाई जाती है। यही कारण है कि जलोढ़ मिट्टी में यूरिया खाद डालना फसल उत्पादन के लिए आवश्यक है। जलोढ़ मिट्टी भी दो प्रकार की होती है, बांगर और खादर। तो जो पुरानी जलोढ़ मिट्टी होती है उसे हम बांगर कहते हैं और जो नई जलोढ़ मिट्टी होती है उसे हम खादर कहते हैं। इस मिट्टी की मुख्य फसलें हैं धान, गेहूं, मक्का, तिलहन, दलहन, आलू आदि। और यह मिट्टी सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र के मैदान, तटीय मैदान व डेल्टा प्रदेशों में प्रचुरता में मिलती है। अगली मिट्टी की बात करते हैं काली मिट्टी, Black soil. इसे रेगुर मिट्टी या कपासी मिट्टी भी कहा जाता है और इसका निर्माण दक्षिण में ज्वालामुखी चट्टानों के अपक्षय व अपरदन यानी टूटने फूटने से हुआ है। मैग्नेटाइट, लोह, ह्यूमस की उपस्थिति के कारण इसका रंग काला हो जाता है। यह मिट्टी गीली होने पर चिपचिपी हो जाती है, जबकि सूखने पर इसमें दरारें पड़ जाती हैं, इसलिए इसे स्वतः जुताई वाली मिट्टी भी कहते हैं। लंबे समय तक ये बिना खाद प्रयोग के भी उपजाऊ बनी रहती है और ये मिट्टी कपास की खेती के लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त होती है। इसमें उगाई जाने वाले अन्य फसलों की बात करें तो वो है गेहूं, ज्वार, बाजरा आदि। यह मिट्टी महाराष्ट्र, कर्नाटक, गुजरात आदि में पाई जाती है। अगली मिट्टी है हमारी लाल मिट्टी, Red soil.
तो सामान्य से लेकर भारी वर्षा वाली दशाओं में यह प्राचीन क्रिस्टलीय शैलों के अपक्षय व अपरदन से निर्मित हुई है लाल मिट्टी। और इस मिट्टी का जो लाल रंग होता है वो लोह ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण होता है। यह मिट्टी अपेक्षाकृत कम उपजाऊ है और यह अम्लीय प्रकृति की होती है। इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस एवं ह्यूमस की कमी होती है, लेकिन चूना का इस्तेमाल कर लाल मिट्टी की उर्वरता बढ़ाई जा सकती है। इसमें बाजरा, मूंगफली, आलू, तंबाकू, रागी आदि की खेती की जाती है और ये तमिलनाडु से लेकर बुंदेलखंड तक में पाई जाती है, यानी संपूर्ण तमिलनाडु, कर्नाटक, दक्षिण पश्चिम महाराष्ट्र, उड़ीसा के कुछ भाग भी इस, कुछ भाग में मिलती है। अब हमारी फोर्थ मिट्टी है लेटेराइट मिट्टी। तो इसका निर्माण मानसूनी जलवायु की आर्द्रता एवं शुष्कता के क्रमिक परिवर्तन के परिणाम स्वरूप, यानी कभी अधिक आर्द्रता और कभी सूखा, ऐसा क्रमिक परिवर्तन के चलते उत्पन्न विशिष्ट परिस्थितियों में इसका निर्माण होता है। इसमें आयरन एवं सिलिका की बहुलता होती है और इसका स्वरूप जो होता है वो ईंट जैसा होता है। भीगने पर यह कोमल तथा सूखने पर बहुत कठोर तथा डाली, डालीदार हो जाती है। लेटेराइट मिट्टी चाय की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होती है और ये मिट्टी सह्याद्री, पूर्वी घाट, राजमहल की पहाड़ियाँ, सतपुड़ा, असोम तथा मेघालय की पहाड़ियों पर मिलती है। फिफ्थ सोइल की बात करें तो वो है शुष्क एवं मरुस्थलीय मिट्टी यानी डेजर्ट सोइल। तो शुष्क एवं शुष्क व अर्ध शुष्क क्षेत्रों में अरावली पर्वत और सिंधु घाटी के मध्यवर्ती क्षेत्रों में विशेषतः पश्चिमी राजस्थान, उत्तरी गुजरात, दक्षिणी हरियाणा और पश्चिमी यूपी में ये मिलती है। इस मिट्टी में बालू की मात्रा पाई जाती है व ज्वार जैसे मोटे अनाज की खेती के लिए उपयुक्त होती है। परंतु राजस्थान के गंगानगर जिले में जहां सिंचाई की सुविधा उपलब्ध हुई है वहां गेहूं, कपास का उत्पादन भी होता है। नेक्स्ट है हमारी पीट एवं दलदली मिट्टियां। इसका निर्माण अत्यधिक आर्द्रता वाली दशाओं में बड़ी मात्रा में कार्बनिक तत्वों के जमाव के कारण होता है। यह मुख्यतः तटीय प्रदेशों एवं जल जमाव के क्षेत्रों में पाई जाती है। इसमें घुलनशील लवणों की पर्याप्तता होती है, परंतु फास्फोरस व पोटास की कमी होती है। यह मिट्टी खेती के लिए योग्य नहीं है। लवणयुक्त इस मृदा में सूक्ष्म जीवों का विकास नहीं हो पाता। सूक्ष्म जीवों के अभाव में ह्यूमस का निर्माण नहीं होता और यही कारण है कि इसमें उर्वरक गुणों की कमी है। इसी कारण जलोढ़ एवं तटीय मृदा होने के बावजूद यह भारत की उपजाऊ मृदा की श्रेणी में नहीं है। लास्ट है हमारी पर्वतीय मिट्टी। इसे वन्य मृदा भी कहा जाता है, फॉरेस्ट सोइल भी कहा जाता है। यह मिट्टी हिमालय की घाटियों में ढलानों पर 2700 से 3000 मीटर की ऊंचाई के भागों में पाई जाती है।
जलवायु व परिस्थिति के अनुसार इन मिट्टियों की प्रकृति में भिन्नता मिलती है और ये मिट्टी निर्माणाधीन है, यानी कि अभी भी इसका निर्माण हो रहा होता है और इसका अभी पूर्ण रूप से अध्ययन नहीं हुआ है। ये मिट्टी सेब, नाशपाती, आलू आदि फसलों के लिए उपयुक्त है और इसका विस्तार जे एंड के से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक मिलता है। तो इस प्रकार हमने भारत की मिट्टियों के आठ प्रकारों के बारे में एक एक कर कर जान लिया। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए वीडियो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।